तो जैसा कि हम ये देख सकते हैं हमारा शेड हाउस, ये जगह जगह से ये टूटा फूटा है। तो यहाँ पे हम क्या है, ग्राफ्टिंग कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, वो चीज़ मैं बताने वाला हूँ। जैसे ये क्या है, अपना शेड हाउस है और जो इससे एडवांस फॉर्म होता है वो पॉली पॉली हाउस होता है और उससे भी एडवांस फॉर्म होता है वो ग्लास हाउस होता है। तो ये सभी जो है ग्रीन हाउस के प्रकार होते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ ऊपर की ओर इधर बड़ा बड़ा ये आम का पेड़ है। जैसे उधर वाला अपना शेड हाउस, उसके ऊपर भी ऐसे आम के पेड़ का छाँव है। और फिर यहाँ पर क्या है, इधर भी ऊपर आम का पेड़ और उसका छाँव। तो इससे क्या हो रहा है, जो नेचुरल वेंटिलेशन चाहिए, एयर सर्कुलेशन चाहिए जो आसपास में जो मार्केट ठंडक सके, वो चीज़ यहाँ पे हमारा नेचुरली बन रहा है। और हमेशा यहाँ पे आधा धूप आधा छाँव है। और वैसे भी ये शेड जो है, ये जो है लाइट के इंटेंसिटी को कम कर रहा है, मतलब डायरेक्ट धूप को भी पड़ने से रोक रहा है। और ये जो अपना पेड़ है और इसका जो डाली सब है, ये यहाँ पे एयर सर्कुलेशन का, एयर को यहाँ पे अच्छी तरह से मैनेज कर रहे हैं हवा यहाँ पे। तो इससे क्या हो रहा है, अगर हम इस पे, इसके ऊपर में, जाली के ऊपर में आ, कोई और क्लेडिंग मटेरियल ना भी डालें तब भी यहाँ पे हमारा ग्राफ्टिंग का काम हो जाएगा। थोड़ा सा बस इसको रिपेयर करने की ज़रूरत है। तो इसको दिखाने का ये पर्पज़ था कि हम शेड नेट के अंदर ग्राफ्टिंग कर सकते हैं या नहीं। हम ग्राफ्टिंग शेड नेट के अंदर तभी कर सकते हैं जैसे उधर से पैड वाला सिस्टम लगा हुआ हो और इधर सामने एक एग्जॉस्ट सिस्टम लगा हो। तो इसको हम लोग अभी करने वाले हैं। उधर इस साइड में पैड लगने वाला है और इस साइड सामने इधर एग्जॉस्ट लगने वाला है। तो उससे क्या हो जाएगा, उधर पैड होगा तो वो ठंडा हवा का जो है एग्जॉस्ट फैन इस तरफ से इधर लेके जाएगा और फिर बाहर निकालेगा। एयर सर्कुलेशन होगा ठंडे हवा का यहाँ पे, तो फिर ग्राफ्टिंग इजीली हो जाएगा। और इसी के अंदर फिर हीलिंग चैम्बर भी बनाया जा सकता है, मतलब बनेगा ही, और फिर पूरा चीज़ यहीं पे हो जाएगा ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग के बाद ये अपना पहला क्या रहता है, ग्राफ्टिंग किए तो ग्राफ्टिंग चैम्बर के रूप में यही काम करेगा और फिर उसको हील करने के लिए हीलिंग चैम्बर भी इसी के अंदर रहेगा और हार्डनिंग भी यहीं पे हो जाएगा। तो हमारे पास है ये अपना एक हो गया ये बड़ा सा शेड हाउस, इसके बगल में एक इतना ही बड़ा शेड हाउस और फिर उधर एक और शेड हाउस है।
हालाँकि थोड़ा बहुत रिपेयर करने की इसको ज़रूरत है। तो अगर आपके पास इस तरह का कोई शेड हाउस है तो उसमें भी ग्राफ्टिंग का चैम्बर बनाया जा सकता है और हीलिंग चैम्बर भी उसके अंदर ही बनाया जा सकता है। और इसको बनाने के बाद जब पूरी तरह से बन जाएगा, उसके बाद मैं दिखाने वाला हूँ कि ये किस तरह से वर्क कर रहा है और फिर आपको बेटर समझ में आएगा कि आपको करना क्या है।